हम ये जानना चाहते हैं, क्या इसी तरहें का पत्र भारती जन्ता पार्टी के राजिस्थान के अध्यक्ष सतीश पुनिया को भी भेजा है जो जनाक्रोश यात्रा निकाल रहे हैं? मानता हूँ उस जनाकोष यात्रा में भीड नहीं आ रही है मानता हूँ भारत जोडो यात्रा में भीड बहुत आ रही है क्या इस तरह का पत्र करनाटक की भाजपा को भी भेजा गया है जो एक और यात्रा निकाल रहे हैं उसमें भी भीड नहीं आ रही है मैं मानता हूं माननी स्वास्त मंत्री ने जैसा की जैराम रमेश जी ने बताया कि एक भाजपा सांसद राजिस्थान से हैं वीपी चौधरी उनके पत्र का हवाला देते राहुल गांधी जी को यह पत्र प्रेशिस किया है हम यह जानना चाहत मानता हूं उस जनाकोष यात्रा में भीड नहीं आ रही है मानता हूं भारत जोड़ो यात्रा में भीड बहुत आ रही है क्या इस तरह का पत्र करनाटक की भाजपा को भी भेजा गया है जो एक और यात्रा निकाल रहे हैं उसमें भी भीड नहीं आ रही है यह मैं मानता हू स्विकार करता हूँ कि भारत जोड़ो याक्रा में उच्छा है और भीड़ जादार आज अभी यहां से आप हवाई अड़े जाए हवाई जाए जाए ना आपको मास्क लगाने को कहा जाएगा ना कोई सानिटाइजर दिया जाएगा खतम क्या भारत सरकार ने नियमों का कि कोई घोशना की है कोई प्रोटोकॉल की घोशना की है क्या संसद का सत्र थगित कर दिया गया फिजिकल जो चल रहा है कि वो भी ऑनलाइन होगा तो भारत सरकार को सिर्फ राहुल गांधी दिख रहे हैं भारत सरकार को सिर्फ कॉंग्रेस पार्टी दिख रही है भारत सरकार को सिर्फ भारत जोड़ो यातरा दिख रही है और कोई यातरा नहीं दिख रही है और कोई भीर जाँ हो रही है वो नहीं दिख रहा हम नियमों का पालन करेंगे बशरते आप नियमों की घोशना करें और वो नियम सब के लिए लागो होने चाहिए सिर्फ राहूल गांधी के लिए नहीं सिर्फ कॉंग्रेस पार्टी के लिए नहीं सिर्फ भारत जोड़ो यात्रा के लिए